Hey, welcome back. I am Dharmendra sir from DSL Spoken, Dr. Mukherjee Delhi. मेरे प्यारे दोस्त, एक्चुअली मैं आपके लिए थोड़ा सा परेशान रहता हूं। अगर आपने DSL English पर जाकर के या DSL English app download करके अगर आपने admission ले लिया तो वेल एंड गुड, अगर नहीं लिया है तो मैं आपको सलाह दूंगा कि एक बार बेहतरीन क्लास फाउंडेशन तो आना ही चाहिए, क्योंकि जब तक अंग्रेजी आप बोलने का प्रयास नहीं करेंगे बोलना नहीं आएगा। और इसके लिए क्या चाहिए, तो ग्रामर का बेस होना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक हम लोग एक ग्रामर का बेस, नाउन क्या है, प्रीपोजिशन क्या है, वर्ब क्या है, एडवर्ब क्या है, कंजंक्शन क्या है, टेंस क्या है, वॉइस क्या है, नरेशन क्या है, जब तक एक बार थोड़ा बहुत ज्ञान नहीं मिलेगा ना, हम लोग अटकते रहेंगे, फंसते रहेंगे, परेशानी होती रहेगी। तो मैं आपको सलाह दे रहा हूं पहले। और दूसरी बात क्या है, vocabulary मस्ट है। ये चैनल हमने बनाया इसलिए कि तरह तरह के spoken words, spoken vocabulary, spoken का फ्रेज, स्पोकन का इडियम्स और स्पोकन का स्ट्रक्चर आपको देता रहूं। अभी तो क्लास शुरू भी नहीं हुआ स्पोकन का, अभी तो इस पे बहुत बड़े एक संसार बसाऊंगा स्पीकिंग का। अभी तो एक से एक तूफान सेंटेंस लाने वाला हूं। अभी आप बस इंतजार करो और डेली धीरे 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 अपने अंदर वे जो दे रहा हूं इसको आत्मसात करते जाओ। बस एक समय ऐसा आएगा कि आपके बिल्कुल ही फ्लॉलेस अंग्रेजी ऑटोमेटिक निकलना शुरू हो जाएगा, नेचुरली निकलना शुरू हो जाएगा। बस थोड़ा सा इंतजार और है, बस धीरे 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 आपके हर ब्लड सेल में जब ये वोकैब जाएंगे अपने आप निकलना शुरू होगा। लेकिन सिर्फ देखना नहीं है, इसको कान में लगा करके सुनते रहना है हमेशा, इसे किसी कीमत पे जाने नहीं देना है। कान में लगा के सुन रहे हैं, खाना खा रहे हैं, लंच कर रहे हैं, डिनर कर रहे हैं, ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, सपर ले रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं। अब हमने कितनी वर्ड बोल दिया है कि नहीं, डिनर भी, लंच भी, ब्रेकफास्ट भी, सपर भी, अभी सबका यूज कहां कहां करेंगे, कैसे कैसे करेंगे, ये सब आपको ज्ञान होना चाहिए। सब दूंगा, बस एक एक कर जो अभी दे रहा हूं इस वोकैब को एक एक बार पढ़ने का प्रयास करिए। अब देखिए, है तो ये vocabulary आपके लिए कलरफुल करके लाया हूं ताकि देखने में भी मजा आए और इसको अपने घर में सबको दिखाइए और दोस्तों के साथ इस वर्ड को शेयर कीजिए। अब देखिए अनविंड है, अनवाइंड का मतलब खोलना, अनवाइंड कर दो, खोल दो इसको, अनलॉक भी कहते हैं, बात समझ पा रहे हो। तो इसको हमने क्या कर दिया, अनवाइंड मतलब खोलना, वो बिल्कुल ही अनलॉक कर दिया, अनवाइंड आपको बोलना भी है। अर्न, अर्न का मतलब होता है कलश, कलश जो होता है कलश स्थापना, अर्न। अब बहुत सारे वर्ड इसको बहुत लोगों को नहीं पता होता है, आपको पता होना चाहिए। अर्न का मतलब कलश, कलश स्थापना होता है ना, तो अर्न स्टैब्लिश है ना। अब देखिए यूटेंसिल्स, रसोई का पात्र या बर्तन, यूटेंसिल्स बर्तन को बोलते हैं, जितने भी लोटा थाली बर्तन घर पे होता है उस सबको हम यूटेंसिल्स कहते हैं, यूटेंसिल, यूटेंसिल्स, यूटेंसिल्स का मतलब रसोई का पात्र या बर्तन। ये देखिए वेलोरस, वेलोरस का मतलब होता है वीर या साहसी, वीर है, साहसी है, वेलोरस है। वेलोरस मतलब वीर, साहसी को वेलोरस बोलते हैं। अब जा एक बार मेरे साथ सब बोलो जाओ फटाफट, मैं यहां बोलूंगा आपको दोहराना है, बैठे नहीं रहना, उठो, उठ करके मेरे साथ बोलो, बोलो फटाफट। अनविंड, अनवाइंड ही बोल सकते हो, अनवाइंड बोलो, आप नहीं बोल रहे हो जी, अनवाइंड खोलना, अनवाइंड खोलना, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया तैयारी चल रही है आपकी। अर्न कलश, बोलो अर्न कलश, अर्न कलश, बहुत बढ़िया। यूटेंसिल्स रसोई का पात्र, यूटेंसिल्स बस दोहराते रहो, यूटेंसिल्स रसोई का पात्र, यूटेंसिल्स है रसोई का बर्तन है या कोई भी बर्तन को यूटेंसिल्स कहते हैं, राइट। वेलोरस साहसी, वेलोरस वीर, वेलोरस दृढ़, वेलोरस, बस दोहराते रहना है। चलो फटाफट। अनवाइंड का मतलब बहुत सुंदर, अर्न का मतलब जबरदस्त, यूटेंसिल्स अति सुंदर, वेलोरस गुड, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया तैयारी आप सबों की चल रही है। दूसरा देखो वायलेट, वायलेट का मतलब होता है उल्लंघन, नहीं होता, रूल को वायलेट कर रहा है, वायलेशन नाउन बन गया इसी का, वायलेट है तोड़ना, उल्लंघन करना, ये वर्ब हो गया। यहां वर्ब की बात मैं कर रहा हूं, इसी को मैं बता दूं आपके लिए कि भाई वायलेट वर्ब, वायलेशन, रूल का वायलेशन है सर, उल्लंघन करना है ना, <coughs> सॉरी <coughs> रूल का वायलेशन है, उल्लंघन हो गया, यहां हो गया वायलेट, तोड़ना, उल्लंघन करना को वायलेट बोलते हैं। वेफ, वेफ कहते हैं लवारिस बेघर को, वेफ है लवारिस निकल गया, बेघर हो गया, वेफ लवारिस बेघर हो गया, वेफ लवारिस बेघर हो गया, वेफ कहलाता है। वेव, मकड़े का जाल को वेव बोलते हैं, वेव मतलब बुनाई, मकड़े के जाल को क्या बोलते हैं, वेव बोलते हैं, है ना। या देखो विडल, विडल का मतलब चापलूसी करना, विडल मतलब चापलूसी करना, विडल कर रहा है, चापलूसी कर रहा है। अब जरा मेरे साथ जल्दी से बोलो वायलेट, हाँ हाँ वायलेट तोड़ना, वेव आप भी बोलो वेव लवारिस बेघर, वेव मकड़े का जाल, वेव मकड़े का जाल, विडल चापलूसी करना, विडल चापलूसी करना, विडल चापलूसी करना। अब याद हुआ कि नहीं हुआ? अब चलिए देखते हैं अगले वर्ड में क्या कहता है। नेक्स्ट हम लोगों का है और वो हम लोगों का वर्ड है विट। विट का मतलब होता है बुद्धि, विट कहते हैं बुद्धि को, कितना बुद्धिमान है, विट मतलब बुद्धि, विट बुद्धिमान, विट बुद्धि को कहते हैं। वो दुख शोक या वो कहते हैं, वो एक एक छोटे छोटे वर्ड्स हैं लेकिन कंफ्यूजन रहता है, छोटे छोटे वर्ड्स लेकिन याद नहीं रहता, बोलने में कंफ्यूजन। विट बुद्धि, डब्ल्यू आई टी, विट मतलब बुद्धि, चतुर चालाक को विट बोलते हैं, है ना। विट वो दुख या शोक को हम लोग वो बोलते हैं, वो डब्ल्यू ओ ई वो।
दुख, शोक, देख रहे हो, यार्न, यार्न का मतलब इच्छा करना, यार्निंग कर रहा है, इच्छा कर रहा है, यार्न का मतलब इच्छा करना, किसी चीज को चाहना, यार्न कहलाता है। जेस्ट का मतलब मजा, उत्साह, जेस्ट मजा ले रहा है, उत्साह ले रहा है, उसको जेस्ट कहते हैं। तो जेस्ट का मतलब मजा या उत्साह। जा एक बार जल्दी से मेरे साथ बोलो, विट, बोलो फटाफट, विट का मतलब बुद्धि, विट का मतलब बुद्धि, विट का मतलब बुद्धि। वो जल्दी बोलो, वो का मतलब दुख, वो का मतलब शोक, वो का मतलब दुख। देख रहे हो, यार्न, यार्न का मतलब इच्छा करना, यार्न का मतलब चाहना, इच्छा करना। जेस्ट का मतलब, हाँ जल्दी से, मजा, जेस्ट आ रहा है, उत्साह, अंदर से जेस्ट है, उत्साह है, है ना, इसको जेस्ट बोलते हैं। अब फटाफट मैं पूछूंगा, आप जवाब देना, जल्दी से बोलो, विट, हाँ बहुत सुंदर, वो गुड गुड गुड, यार्न का मतलब ठीक है, जेस्ट का मतलब बहुत सुंदर। ऐसे ही ना आप vocabulary याद बस करो, बिना वोकैब के कोई भी दुनिया में चीज नहीं हो सकता। आपको इच्छा करना बोलना हो, आपको बुद्धि बोलना हो, वो बोलना हो, एक जैसे शब्द आठ दस याद होंगे तब ना कुछ कर पाओगे, लिख पाओगे, बोल पाओगे। इसलिए बहुत जरूरी है, इसको करते रहिए। अगला देखते हैं क्या कहता है फटाफट। ये देखिए अपबीट, अपबीट का मतलब प्रसन्न होता है, अपबीट प्रसन्न, अपबीट हो गए, प्रसन्न हो गए, अपबीट मतलब प्रसन्न होना। यूसर्प, देखो यूजर्प भी कहते हैं, यूसर्प भी पढ़ते हैं, usurp, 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 है ना, हड़पना, किसी चीज को हड़प लिया, यूजर्प, यूसर्प मतलब हड़पना, किसी के माल को हड़प लिया, किसी के सामान को हड़प लिया, यूजर्प कहलाता है। देख रहे हो आपको, वैसी लेट विचलित होना, वैसे ही लेट है, हड़बड़ा जाना, वैसी लेट होना, विचलित हो जाना, घबरा जाना, विचलित हो गए, भटक गए, तो वैसी लेट, वैसी लेट, विचलित होना। देख रहे हो आपको, विंडिक्टिव, विंडिक्टिव कहते हैं बदला लेने वाला, बिल्कुल ही विंडिक्टिव है, बदला लेने वाला है, विंडिक्टिव है, बदला लेने वाला है, प्रतिशोधी है, बिल्कुल रिवेंजफुल है, बदला ले रहा है, विंडिक्टिव है, बदला लेने वाला। बड़ा बढ़िया बढ़िया शब्द दिया हूं आपको, इतना बढ़िया शब्द है ना कि स्पोकन यूज किया ना, अभी मैं शुरुआत कर रहा हूं, आगे मैं एक एक सेंटेंस बनवाऊंगा भी, आपको सब चीज दिखाऊंगा, तब मजा आएगा। सेंटेंस के साथ अभी आपको जो दे रहा हूं इसको बस दिमाग में डाल लेना है। यह मत देखो कि वीडियो कब आ रहा है, यह देखो कितना इंपॉर्टेंट आ रहा है और कैसे कैसे आ रहा है। अभी तो पढ़ाना शुरू नहीं किया हूं, इस पे शुरू किया करूंगा, एक से एक तूफान आएगा। बस मेरे साथ देखो, अंग्रेजी को हलवा बना दूंगा आपके लिए। बोलो फटाफट, अपबिट, बोलो जल्दी से, हाँ हाँ आप बोलो, यस, अपबिट प्रसन्न, अपबिट प्रसन्न, बहुत बढ़िया। यूसर्प, यूसर्प का मतलब हड़पना। वैसिलेट, हाँ डगमगाना, हिलना। बोलो विंडिक्टिव, बदला लेने वाला, विंडिक्टिव बदला लेने वाला। अब जल्दी से बोलो मेरे साथ, अपबिट का मतलब बहुत सुंदर, यूसर्प ठीक है, वैसिलेट हाँ हाँ, विंडिक्टिव, बहुत बढ़िया, बहुत ही सुंदर तैयारी चल रहा है। अगला वर्ड देखिए, अगला देखिए, फटाफट याद करिए, देखने से काम ही चलेगा, कान लगा सुनते रहिए इसको। हमने बोला वाइड, वाइड का मतलब शून्य, रिक्त, खाली स्थान को वाइड, यहीं से फ्रेज मिलता है null and void. Null and void मतलब क्या होता है? कानूनी रूप से समाप्त कर देना, फ्रेज ही बनता है। वाइड का मतलब शून्य या खाली। देख रहे हो आपको वियरी, वियरी का मतलब होता है थका हुआ, वियरी है थका हुआ है, वियरी मतलब थका हुआ, बिल्कुल थक गया है, वियरी है थका हुआ है। वीड का मतलब कूड़ा करकट या जंगली घास, जंगली घास को वीड बोलते हैं। वीड का मतलब कूड़ा करकट या जंगली घास को वीड बोलते हैं। वीड जंगली घास, कूड़ा करकट को, जंगली घास को। विम, विमसिकल यहीं से बनता है। विम का मतलब मन की लहर, सन की किस्म का मन की लहर है, विमसिकल है, बिल्कुल मन की आवाज सुनता है, विमसिकल है। विम का मतलब मन की लहर, मन की आवाज, मन से उठना, लहर, आवेग को विम कहते हैं। तो विम मतलब सनकी भी कह सकते हैं इसको, सनक भी कह सकते हैं। तो विम का मतलब सनक, मन की लहर। अब जरा मेरे साथ बोलिए वाइड, फटाफट, वाइड शून्य रिक्त, वाइड नल एंड वाइड शून्य रिक्त। Weary, W E A R Y, weary का मतलब थका हुआ, W E R Y, weary मतलब थका हुआ। वीड का मतलब कूड़ा करकट या जंगली घास, विम का मतलब सनक। अब बोलिए फटाफट, वाइड का मतलब हाँ जी शून्य रिक्त, वियरी बहुत सुंदर थका हुआ, वीड का मतलब हाँ जंगली घास, वीम का मतलब सनक या मन की लहर। बहुत बढ़िया तैयारी आप सबको चल रहा है, इस तरह से इसको याद करते रहिए। हम फिर से सलाह देते हैं आपको, DSL English रात के 9 बजे, DSL learning 2 बजे डेली वीडियो डाल रहा हूं, उसको भी देखिए और देख करके सीखने का प्रयास करिए। अभी समय है सीखने का और सिखाने का, जितना हो सकता है आप करिए। मैं आपके लिए कर रहा हूं, प्रयास कर रहा हूं। कभी-कभी समस्याएं होती हैं, लेकिन हमको सबको समाधान कर देना है, आगे बढ़ जाना है, निकल जाना है, तूफान मचा देना है, कुछ भी हो जाए लेकिन बैठना नहीं है। अगर सफलता चाहते हैं तो बस vocabulary और इंग्लिश के लिए कुछ पार्ट टिप्स एंड टेक्निक्स करना पड़ेगा साथ साथ। और मैं dharmendra sir आपके साथ हमेशा सिखाता रहूंगा, करवाता रहूंगा और आपको हमेशा आगे बढ़ाता रहूंगा। फिर से मिलते हैं आपके लिए एक नए वीडियो में नए उत्साह के साथ। तब तक आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.